Hello everyone, myself doctor pulkit sharma, currently intern doctor. तो आज के इस वीडियो में अपन जानेंगे इंडिया के अंदर, जैसे कि आप सभी को पता है 85% स्टेट कोटा की काउंसलिंग अलग होती है, 15% ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग अलग होती है। तो हर स्टेट कोटा का शेड्यूल अलग होता है, कब आपकी Merit List जारी होती है, कब आपका अलॉटमेंट आएगा, कब आपको चॉइस फिलिंग का मौका मिलेगा, क्या आपके स्टेट का शेड्यूल है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको डिफरेंट स्टेट्स का शेड्यूल बताऊंगा कि आपका शेड्यूल क्या चल रहा है, कब किस तरीके से कौन सी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं आपके स्टेट के अंदर। सभी स्टेट्स की मैं बात करूंगा, तो आप वीडियो को पूरा देखना, जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं आपके स्टेट का नंबर आ जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आईपीयू की बात करता हूँ। आईपीयू में जो जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं मैंने उनको हाईलाइट कर लिया, जिससे मैं उन्हीं को आपको बताऊं। जो अब तक डेट्स जा चुकी है उनके बारे में मैं डिस्कस नहीं करूंगा, जो अभी चल रही हैं जो इंपॉर्टेंट डेट्स उनके बारे में मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, जिन्होंने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भर दिए थे उनको फीस डिपॉजिट करानी है आईपीयू में। ठीक है, जैसे कि आप देख पा रहे होगे यहाँ पे आपको फीस डिपॉजिट कराने का ऑप्शन मिल रहा है। Candidate who have filled online application form paid the request application fees, ठीक है, जो कि 1500 है, नॉन रिफंडेबल है, and paid the counselling participation fees जो कि 1000 रुपीज है, जो कि नॉन रिफंडेबल है। ठीक है, इसमें क्या है, आपकी फिलिंग ऑफ चॉइस जो होगी आपकी, ये कब होगी आपकी 27 तारीख से लेके और 31 तारीख के बीच में आपकी चॉइस फिलिंग होगी। उसके बाद में आपका क्या होगा, सबमिट विलिंगनेस का फीचर आएगा, जिसमें आपको चॉइस काउंसलिंग के दौरान जो आपको चॉइस देने का मौका मिलेगा, आपको फ्लॉट करना है, फ्रीज करना है, कॉलेज जो अलॉट हो गया उसको अपग्रेड करवाना है या फिक्स करना है, ये राउंड वन की काउंसलिंग के रिजल्ट के बाद मिलेगा। ठीक है, और ये क्लोज कब हो जाएगा, 6 तारीख को आपका क्लोज हो जाएगा, सिक्स ऑफ अगस्त को। ठीक है, फिर आपको पेमेंट करना है, payment of part academic fees of 60,000 NEFT के द्वारा आपको पे करना है। ये आपको 7 तारीख तक पे करना है। ठीक है, 7 अगस्त तक आपको पे करना है। इसके बाद में आपको printing of provisional allotment letter मिल जाएगा एडमिशन के लिए, ये आपको 7 तारीख को रात को, लास्ट इसकी क्लोजिंग डेट है वो 7 तारीख को रात को ग्यारह बज के पचास मिनट है। ठीक है, ये आपका आईपीयू का शेड्यूल है। बाकी का जो आगे का शेड्यूल है वो आपका अभी काफी दूर है और आप देख सकते हो रिपोर्टिंग आपको करनी है 8 तारीख तक। ठीक है, सेकेंड राउंड के शेड्यूल की मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा। अभी जो इंपॉर्टेंट चीज है जो चल रही है अगले 8-10 दिन के अंदर जो मिस ना हो जाए उसके बारे में मैं बात करूंगा। हर स्टेट की मैं आपको बता दूंगा, जिससे कि आपको एक आइडिया लग जाए अपन कुछ चीज मिस तो नहीं कर रहे हैं। ठीक है, इसके अलावा आगे बढ़ने से पहले जैसे कि आप देख सकते हो जो लोग personalised counselling program ज्वाइन करना चाहते हैं वो इस नंबर पे Whatsapp पे मैसेज कर सकते हैं, जिसमें आपको अपने स्टेट कोटा की काउंसलिंग, ठीक है, और ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग दोनों मिल जाएंगी। लास्ट राउंड तक आपको हेल्प मिलेगी। आपको इंपॉर्टेंट पीडीएफ बॉन्ड की, कॉलेज फीस की, स्टेब्लिशमेंट ईयर की, कॉलेज के नीट पीजी की स्टेट वाइज सीट की, लास्ट ईयर का ऑल इंडिया कोटा का, स्टेट कोटा का डाटा, जो भी आपकी कट ऑफ्स है कॉलेज वाइज कैटेगरी वाइज, उसका पीडीएफ मिल जाएगा।
इसके अलावा आपको 24/7 Whatsapp असिस्टेंस मिलेगा लास्ट राउंड तक स्टेट के और ऑल इंडिया कोटा के। इसके अलावा आपको डिसीजन मेकिंग में मदद मिलेगी, कौन सा कॉलेज लेना चाहिए, कौन सा नहीं लेना चाहिए, कहाँ अपग्रेड कराना है, कहाँ पे आपको रिपोर्ट करना है, कहाँ फ्री एग्जिट लेना है, ये सारे इंपॉर्टेंट डिसीजन मेकिंग में आपको मदद मिलेगी। फीस आपकी इसकी ओनली 1500 है, ठीक है। दूसरा प्लान है जिसकी फीस 5000 है, इसमें आपको प्लान वन के तो ये जो बताए सारे फीचर्स मिलेंगे ही मिलेंगे, साथ में आपको कॉलिंग असिस्टेंस का फीचर मिलेगा आखिरी राउंड तक, ठीक है। आप प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की काउंसलिंग कराना चाहते हैं, गवर्नमेंट की काउंसलिंग कराना चाहते हैं, आप दोनों की करा सकते हैं इस काउंसलिंग प्रोग्राम के अंतर्गत, ठीक है। आपको कैसे कॉन्टैक्ट करना होगा, इस नंबर पे आपको Whatsapp करना होगा, ये जो नंबर है सेम नंबर पे, और फिर इसी नंबर पे आपका फ़ोन पे, जी पे और पेटीएम पे आप पे करके Personalized counselling program में एनरोल हो जाओगे। आपको जो प्रीमियम ग्रुप होता है Whatsapp का, उसमें आपको ऐड कर दिया जाएगा, जिससे कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे टाइमली मिस ना हो जाए, ठीक है। हर इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पे अपडेट करी जाएगी और पर्सनली तो आप कनेक्टेड रहोगे 24/7 Whatsapp पे अपने डाउट्स को लेके, ठीक है। अब आगे चलते हैं, उत्तर प्रदेश के शेड्यूल के बारे में बात करते हैं। उत्तर प्रदेश का शेड्यूल जैसे कि आप देख सकते हो, 28 जुलाई को मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, तो 28 जुलाई को आपकी date of deposition of registration fees और सिक्योरिटी डिपॉजिट आखिरी दिन है। ऑनलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का भी आपका आखिरी दिन है, ठीक है। 29 जुलाई यानी कि कल आपकी मेरिट आ जाएगी कि स्टेट में क्या रैंक है, आपको पता लग जाएगी। इंपॉर्टेंट डेट होने वाली है आपके यूपी की काउंसलिंग के हिसाब से, ठीक है। ऑनलाइन Choice Filling आपकी 31 जुलाई से लेकर 3 अगस्त तक रहेगी, ठीक है। 31 जुलाई से लेकर थर्ड ऑफ अगस्त तक रहेगी, ठीक है। आपका अलॉटमेंट रिजल्ट 3 या 4 अगस्त को आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद में date of downloading the allotment letter and admission, ये आपका फिफ्थ से लेके एट्थ ऑफ अगस्त तक रहेगा, जब आपको अपना अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करना है और एडमिशन प्रोसेस को आगे करना है। ये राउंड वन तक का ही शेड्यूल दिया है यूपी का, आगे का शेड्यूल अभी अपडेट कर दिया जाएगा सेकेंड राउंड से और फर्दर राउंड का, ठीक है। इसके बाद में अपन अगले स्टेट पे चलते हैं, मध्य प्रदेश पे। मध्य प्रदेश की ये सारी प्रोसेस हो चुकी है, 28 तारीख तक के इवेंट्स हो चुके हैं, ठीक है। उन इवेंट्स के बारे में मैं डिस्कस नहीं कर रहा, आगे के इवेंट्स की बात करते हैं। आपकी publication of state merit list आपकी 1 तारीख को आएगी, फर्स्ट ऑफ अगस्त को आपकी स्टेट की Merit List जारी होगी, ठीक है। Choice Filling और लॉकिंग आपके एमपी के डोमिसाइल रजिस्टर कैंडिडेट की 2 तारीख से लेके 4 तारीख तक होगी। 3 दिन के अंदर आपको Choice Filling करनी है, चॉइस लॉकिंग करनी है। Allotment result of first round आपका 7 अगस्त को आएगा, सेवन्थ ऑफ अगस्त को आपका अलॉटमेंट रिजल्ट आएगा। Reporting of allotted medical and dental college in person for document verification of और एडमिशन, ये 8 तारीख से लेकर 14 तारीख तक आपको अलॉटमेंट लेटर आने के बाद में रिपोर्टिंग करने जाना है फिजिकल फॉर्म में मेडिकल कॉलेज या डेंटल कॉलेज के अंदर। इसके बाद में opt for upgradation through candidates log in after admission by candidate. Admission के बाद में आप लॉग इन करके अपग्रेडेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, वो भी 8 तारीख से लेकर 14 अगस्त तक अप्लाई कर सकते हैं। ये एमपी का शेड्यूल है अभी तक का। आगे चलते हैं झारखंड का शेड्यूल।
झारखंड में आपको ऑनलाइन फॉर्म सबमिशन की डेट आखिरी कल है, 29 जुलाई तक कर सकते हैं। कोई आपको चेंज करना है तो वो 30 जुलाई तक कर सकते हैं, दोपहर में 3 बजे तक कर सकते हैं, ठीक है। आपको स्टेट की Merit List है वो 31 जुलाई को आपकी स्टेट की Merit List आएगी, ठीक है। ये आपका अभी तक का झारखंड का शेड्यूल है, ठीक है। अगला स्टेट है, अगले स्टेट पे चलते हैं। केरला की मैं बात करता हूँ। केरला में आपका क्या है, वेबसाइट ओपन हो चुकी है फॉर द रजिस्ट्रेशन और for MBBS and BDS course 26 को ओपन हो चुकी है, ठीक है। 31 जुलाई को closure of the option registration facility, 31 जुलाई को रजिस्ट्रेशन एंड हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में फर्स्ट फेज का प्रोविजनल अलॉटमेंट आपका दो दो अगस्त को आएगा और फिर फाइनल अलॉटमेंट आपका 3 अगस्त को आएगा, ठीक है। Candidate who have get allotted to MBBS BDS shall retain the fees shown below the allotment. फिर आपको ऑनलाइन फीस आपको सबमिट करानी है, जो भी कॉलेज आपको अलॉट होता है, ठीक है, इस जगह आपको करानी है ना। Post officer in Kerala, details of admission will be intimate later. Website पे डिटेल आ जाएंगी आपको कहाँ पे ऑनलाइन अपनी फीस सबमिट करानी है। 5 तारीख से लेके 8 तारीख तक है ना, अगस्त के महीने में आपको सबमिट करानी है, ठीक है। इसके बाद का शेड्यूल अभी आपका आ जाएगा केरला का, अभी तक का ये है। उत्तराखंड की मैं बात करता हूँ। उत्तराखंड में आपके रजिस्ट्रेशन अभी स्टार्ट हुए ही है, ठीक है। Online registration, application fees, choice filling, fees submission, ठीक है, by the candidate for round 1, ये आपका 27 जुलाई से 31 ऑफ जुलाई तक है, ठीक है। 31 जुलाई को एंड हो जाएगा। Choice filling by the candidate for the round 1 of the counselling, ठीक है, Choice Filling 27 से लेके 31 तक ही है। प्रोसेसिंग होगी 2 दिन, फिर 1 और 2 तारीख को, ठीक है। रिजल्ट आपका 3 अगस्त को आएगा, थर्ड ऑफ अगस्त को आपका रिजल्ट आ जाएगा आपका अलॉटमेंट का। लास्ट डेट है ज्वाइनिंग की, कि आपको अलॉटेड कॉलेज को वो 8 अगस्त है, ठीक है। ये उत्तराखंड का अभी तक का शेड्यूल है। आगे चलते हैं, महाराष्ट्र के शेड्यूल की मैं बात करता हूँ। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपके एक्सटेंड कर चुके हैं, ठीक है। अभी पहले डेट्स अलग थी, अभी एक्सटेंड हो चुके हैं। 31 ऑफ जुलाई तक आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। पेमेंट रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हो 31 ऑफ जुलाई तक, ठीक है। ये भी दोपहर में 2 बजे तक आप कर सकते हो। Uploading of coloured scan copy of original documents आप ये कर सकते हो 31 ऑफ जुलाई तक, शाम को 5 बजे तक कर सकते हो, ठीक है। सीट मैट्रिक्स आपका महाराष्ट्र का 31 जुलाई को आ जाएगा। प्रोविजनल Merit List आपकी आ जाएगी 1 अगस्त को आ जाएगी, ठीक है। इसके बाद में फिजिकल ज्वाइनिंग है आपको, filling for the status of retention form with all original document, और जो फीस आपको डीडी की फॉर्म में जमा करानी है वो 5 तारीख से लेकर 9 तारीख तक, ठीक है। आपको फिजिकली ज्वाइन भी करना है, जो कॉलेज अलॉट हो गया उसकी डीडी की फॉर्म में फीस भी सबमिट करानी है, डीडी या फिर चेक की फॉर्म में, ठीक है।
ये आपका शेड्यूल है अभी तक का महाराष्ट्र का, ठीक है। वेस्ट बंगाल की मैं बात करता हूँ, वेस्ट बंगाल का आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो ट्वेंटी एट्थ जुलाई तक है, ठीक है, वो आपका ख़त्म हो चुका है, ठीक है। ऑनलाइन फ़ीस पेमेंट भी आपकी ख़त्म हो चुकी है। मैं आपको जो जो चीज़ें अभी अपने आने वाली है उसके बारे में बता देता हूँ। Publication of list of successfully verified candidate and publication of seat matrix for round one, ये आपको एक अगस्त को आपका आ जाएगा। सक्सेसफुली वेरीफाइड जो कैंडिडेट्स हैं और उनके साथ में जो सीट मैट्रिक्स है उसकी पूरी लिस्ट आपको एक अगस्त को जारी हो जाएगी। Online choice filling and choice locking ये आपका स्टार्ट हो जाएगा फोर पी एम से वन अगस्त से लेके फर्स्ट ऑफ अगस्त से लेके, ठीक है, सेकेंड ऑफ अगस्त तक, ठीक है। पब्लिकेशन ऑफ रिजल्ट आपका पाँच अगस्त को आ जाएगा, ठीक है। और रिपोर्टिंग और एडमिशन अलॉटमेंट टू कैंडिडेट, जहाँ पे स्टूडेंट्स का एडमिशन होगा वहाँ पे उनको रिपोर्टिंग करनी है फीस और बॉन्ड के साथ में सात, आठ और नौ तारीख को। तीन दिन का टाइम मिलेगा, ग्यारह बजे से चार बजे तक के बीच में आपको जाके वहाँ पे फिजिकली कॉलेज में रिपोर्ट करनी है, ठीक है। इसके बाद में अगला हिमाचल प्रदेश पे आ जाते हैं। हिमाचल प्रदेश में आपका release of final category wise merit list आज ट्वेंटी एट्थ ऑफ जुलाई को आ जाएगी आपकी Merit List हिमाचल प्रदेश की। फिलिंग ऑफ चॉइस प्रेफरेंस आपका वो ट्वेंटी नाइन से थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई तक होगा। देखो किसी में Merit List पहले आ जाती है, रैंक बाद में आती है, किसी में रैंक बाद में आती है, पहले चॉइस फिलिंग स्टार्ट हो जाती है, तो डिफरेंस है ना, हर स्टेट का डिफरेंस है। तो ऐसा नहीं है कि पहले Merit List ही आएगी पहले चॉइस फिलिंग स्टार्ट होगी, हर स्टेट का शेड्यूल अलग अलग है। फर्स्ट राउंड का प्रोविजनल सीट अलोकेशन आपका थर्ड ऑफ अगस्त को हो जाएगा। फर्स्ट राउंड का फाइनल सीट अलोकेशन आपका फिफ्थ ऑफ अगस्त को हो जाएगा। ज्वाइनिंग है आपकी वो सात और आठ तारीख को आपको ज्वाइन करना है कॉलेज में, अलॉटेड कॉलेज के, ठीक है। इसके बाद में जो सेकंड राउंड का शेड्यूल है उसके बारे में बात अभी नहीं करेंगे। हरियाणा की बात करता हूँ मैं। हरियाणा के रजिस्ट्रेशन आपके ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई तक चलने वाले हैं, ठीक है। आप इन्फॉर्मेशन को एडिट कर सकते हो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई तक रात को बारह बजे तक, ठीक है। Submission of choice online and choice locking आप ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई तक कर सकते हो। Display of allocation list after residential of grievance ये थर्टी फर्स्ट तक कर सकते हो, ठीक है। इसकी अलोकेशन लिस्ट आपकी मतलब थर्टी फर्स्ट को जारी हो जाएगी। On the deposition of tuition fees only through admission web portal आप थर्टी फर्स्ट से लेके फोर्थ ऑफ अगस्त तक, ठीक है, ये आप ट्यूशन फीस सबमिट कर सकते हो जो कॉलेज अलॉट होता है। और document verification of candidate who have been allotted seats and paid the requested provisional tuition fees online through admission portal, ये आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पाँच तारीख से लेके सात तारीख तक चलेगा, ठीक है। Last date of joining the allotted college वो आपकी आठ तारीख को शाम को पाँच बजे तक आप कर सकते हो। अगला स्टेट आ जाता है राजस्थान। राजस्थान की अगर मैं बात करूं तो राजस्थान में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है सिर्फ एनआरआई कैंडिडेट का, पीएच कैंडिडेट का और डिफेंस के कैंडिडेट्स का। इनकी Merit List आ चुकी है, इनका जो वेरिफिकेशन होगा ऑफलाइन होगा।
ठीक है, वो आपका 29 जुलाई को होगा, ठीक है, सुबह 9 बजे से। इसके बाद में आपकी Merit List है, कल आ जाएगी आपकी, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट डे है। कल आपकी 29 को यूपी की भी Merit List आ रही है और राजस्थान की भी आ रही है। 29 जुलाई को स्टेट रैंक आपको पता लग जाएगी, ठीक है। प्रोविजनल लिस्ट आपकी आ जाएगी, ठीक है, पीएच, डिफेंस और एनआरआई की वो थर्टी को आ जाएगी। सिक्योरिटी डिपॉजिट आपको कब जमा कराना है, ट्वेंटी एट्थ, मतलब आज से स्टार्ट हो जाएगा सिक्योरिटी डिपॉजिट जमा कराना आपका, ठीक है। कैटेगरी वाइज आपको पता है कितना कितना अमाउंट जमा कराना है, ट्वेंटी एट से लेके थर्टी फर्स्ट तक आप करा सकते हो, ठीक है। चॉइस फिलिंग भी आपका ट्वेंटी एट से लेके थर्टी फर्स्ट तक कर सकते हो, ठीक है। फिर ऑटो लॉक हो जाएगी चॉइस, अगर नहीं करते हो तो वो ऑटो लॉक हो जाएगी, ठीक है। Printing of online application form after auto locking of the choice filled and the save the candidate, ठीक है। जो फाइनल फॉर्म का प्रिंट है वो एक तारीख को आपको मिल जाएगा। अभी प्रिंट नहीं निकल रहा होगा तो डरने की जरूरत नहीं है, वो, वो एक तारीख को आप प्रिंट करा सकते हो, ठीक है। इसके बाद में अगला है publication of the first round allotment information on the website. First round allotment information on the website online आपकी चार तारीख को आ जाएगी। Merit List के बाद में जो अलॉटमेंट आएगा वो चार तारीख को आ जाएगा, कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ, ठीक है। अलॉटमेंट लेटर आप पाँच तारीख से आठ तारीख के बीच में निकलवा सकते हो ऑनलाइन। उसके बाद में जो भी डॉक्यूमेंट्स है और अलॉटमेंट लेटर है सबको ले जाके आपको, ठीक है, ज्वाइनिंग देने जाना है, ठीक है। एमबीबीएस की ज्वाइनिंग अलग होगी, ठीक है, प्राइवेट एमबीबीएस की अलग होगी, बीडीएस की अलग होगी। यहाँ पे देख सकते हो दो आपके दो जगह होगी, एक तो एसएमएस का अकेडमिक्स ब्लॉक, ठीक है, एक डेंटल कॉलेज में होगी, ठीक है। पाँच तारीख से लेके आठ तारीख तक का टाइम होगा, बाकी के राउंड का शेड्यूल आ जाएगा। पंजाब की मैं बात करूँ, चॉइस फिल होगी आपकी फर्स्ट राउंड की, वो ट्वेंटी सिक्स से थर्टी तक होगी। सीट अलॉटमेंट का प्रोसेस इकतीस से एक तारीख चलेगा, जो रिजल्ट है वो तीन तारीख को आ जाएगा आपका, ठीक है। और reporting by the candidate who have respect respective provisionally allotted college and deposition of six month fees tuition fees, आपको छः महीने की ट्यूशन फीस जमा करानी है, ठीक है। इसके बाद में अलॉटेड कॉलेज में रिपोर्टिंग करनी है, वो पाँच तारीख से लेकर आठ तारीख तक आपका चलेगा, ठीक है। अवेलेबल कहाँ होगा ये, यूनिवर्सिटी पोर्टल पे स्टूडेंट को लॉगिन करके करना है, ठीक है। पेमेंट कहाँ करना है। उड़ीसा की बात करूँ तो उड़ीसा में फर्स्ट राउंड का प्रोविजनल अलॉटमेंट आपका कल आ जाएगा, ठीक है। कल आपका फर्स्ट राउंड का अलॉटमेंट आ जाएगा ट्वेंटी नाइन ऑफ जुलाई को। Publication of the first round allotment and downloading allotment letter, ये थर्टी फर्स्ट जुलाई तक आप अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड कर सकते हो। Provisional admission by paying admission fees and reporting at O G E E cell, ठीक है, with original documents and sign bond, ये आप कर सकते हो। दो तारीख से लेके आठ तारीख तक आपको फीस सबमिट करानी है और फिजिकली मतलब रिपोर्टिंग करनी है। ये सारी चीज़ आपको शेड्यूल को समझना है। बाकी का ये जो शेड्यूल है अपन बाद में बात करेंगे, क्योंकि एक सारी इतनी सारी डेट्स आपको याद भी नहीं होंगी। तो मैंने फर्स्ट राउंड के शेड्यूल की बात करी, इतने सारे स्टेट्स, तेरह स्टेट्स कवर कर दिए इसमें, ठीक है, जो भी इंपॉर्टेंट स्टेट्स थे। बाकी कोई भी आपको डाउट हो, सारे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम पे मिलते रहते हैं, टेलीग्राम पे मैं शेयर करता रहता हूँ, ठीक है, जिससे कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस ना हो जाए। Telegram Channel का नाम भी NEET INFO है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना। इसके अलावा आप यूट्यूब चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना। Personalized counselling program में आप इंटरेस्टेड हो तो इस वाले नंबर पे Whatsapp पे टेक्स्ट कर देना, ठीक है। Thanks for watching, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, बाय।